चल मीडिया पर सिंगर पपॉन का एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें वो वॉइस ओफ इंडिया के एक कंटेस्टन को किस करते नजर आ रहे हैं सुप्रीम कोट की एक वकील ने National Commission for Production of Child Rights को सिंगर की इस हरकत के खिलाफ लेटर लिखा है इस लेटर में वकील रूनी भूईया ने शिकायत करते हुए लिखा है कि मैं हैरान हूँ कि सिंगर पपॉन महांता ने होली का रंग लगाते हुए एक बच्ची को गलत तरीके से किस कर लिया मैंने वीडियो देखा है पूरे देश से कई नावालिक बच्चे इस शो में भाग ले रहे हैं मैं बच्चों की सेफटी और सिक्योरिटी को लेकर परिशान हूँ महीं दूसरी तरफ पपॉन के एक फैन पेज क्लब ने 40 लोगों के खिलाफ F.I.R. दर्ज कराई है इस फैन कलब के मुताबिक सिंगर की प्रसिधी को नुकसान पहुचाने के लिए ऐसा किया गया है वॉइस ओफ इंडिया के एक कंटेस्टेंट को किस करने के मामले में सिंगर पपॉन पर सुप्रीम कोर्ट की वकील रूनी भुईया ने शिकायत दर्ज कराई है इसके बाद कंटेस्टेंट के पिता ने बयान जारी कर पपॉन का सपोर्ट किया है बच्ची के पिता ने बयान दिया है कि पपॉन मेरी बच्ची के मेंटोर और गारजियन है पपॉन उसके करियर को बहतर बनाने के लिए काफी कुछ कर रहे है सामने आए वीडियो में शो हुई चीजें जानबूच कर नहीं की गई हैं इसलिए वीडियो को जादा ना पहलाएं तेश और विदेश की हर तरह की न्यूज को हिंदी में सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल लोकमत न्यूज हिंदी को सबस्क्राइब करना ना भूले